अप्लिकेशन सॉफ्टेर को जब डिजाइन किया जा रहा था यह अप्लिकेशन सॉफ्टेर का मार्केट चल ला था यह मैं बात कर रहा हूं 1990s 1993 के आसपास इस समय एक टेकनलोजी आई अब सुनना देहां से 1990s में एक टेकनलोजी और इस टेकनलोजी में क्यों आई यह अगर एक office में 50 computer है उन 50 computer की common requirement है कि मुझे यही software यूज करना है उनको अलग-अलग अपनी अपनी machines पे install करना पड़ेगा क्यों कि desktop application इसी लिए है क्योंकि इनको installation के बाद ही आप यूज कर सकते हूं तो बात हम यह कर रहे है कि बहुत जब application software थे सक्सेस थे 1992-93 हर company अपने application software डिवलप करना शुरू कर दिया होटल वाले ने manual working को खतम कर दिया application software design कर लिए ठीक होस्पिटल होटल सरी manual working खतम होगी application software आ गए तो धीरे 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 यह manual working का craze खतम होते होते application software में convert होने लगा लेकिन जब यह application software market में आए ट्रेंड में आए तो यह सोचा गया सर अगर मानलो मेरे पास 100 system में तो मुझे तो 100 system को अलग अलग install करना पड़ रहा है तो यहां सोचा गया कि क्या यह possible है कि एक system पे इस software को install कर दें और बाकी उस system के अलग अलग नोड मतलब यह भी system सी है इस main system पे software को install कर दें और यह जो अलग अलग computer है right computer one system one है ठीक यह system one है यह two है यह three है ठीक क्या इन अलग अलग system पे इनको यूज किया जा सकता है मतलब एक limited area में एक limited area में I'm talking about limited area कि चलो 10 system है one two three four क्या यह सकता है कि एक system पे में एक software को install कर दिया and that's his software can be using multiple system तुने वोला बिलकुल हो सकता है तो यहां पर आप देखुए concept आया एक technology आई जिसने यह possible किया कि आप एक local area में एक software को install कर दो एक machine पे और इसको दस अलग अलग machine पेक्सेस करना शुरू कर दो तो यह जो इन्वार्मेंट आया यह जो टेक्नलोजी आई इसको बोला गया local area network या internet सुना होगा कभी आपने नाम और यह जो में सिस्टम है जहां पर यह installed a software इसको बोला गया server तो server क्या होता है कहीं बार यह word आपने आज रियल लाइफ में सुना होगा क्या अभी server बंद है bank का server बंद है आज mobile network डाशे सुरी mobile का server off है server होता क्या है being a beginner अगर आप thought ले रहे हो तो server कुछ नहीं है एक system ही है एक computer जिसकी capacity normal computer से 100 times or more than that ज्यादा होती depends on the requirement to server मतलब क्या है वो software जहां पर एक software वो system जहां पर एक software को रख दिया गया और अब यह जो अलाग अलाग system जिनकी में बाग करना हो इनको बुला गया client machine client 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 ठीके इसको बुला गया client machine client machine यह के लाए client machine ठीके यह के लाए client machine तो यह जितनी भी machines and these are called client machines तो जब यह possible हुआ कि बहुत सेर्वर पे एक software को install करके इसको multiple client में access किया जा सकता है तो इसी concept को बच्चे बोला गया client server client server इसी को बोला गया client server architecture this is called client server architecture जो कभी आपने सुना client server architecture मतलब क्या तो client server architecture की शुरुवात ऐसे हुई थी internet से local area से और इस समझ में आ रही है बच्चे यह बाते clear हो रही है आई होप कि आप समझ पा रहे हैं चीजों को अभी तो बहुत लंबा सफर तह करना है लेकिन मैं हमेशा जब आखों में अर्मान लिया मंजिल को अपना मान लिया तो फिर क्या मुश्किल और या आसा ठान लिया तो ठान लिया जब ठान लिया है कि जावा डेवलोपर बनना है तो फिर बच्चे थोड़े से फोकस डोके मेहनत तो करनी पड़े गए से वाइट क्य Rights कि पच्चे इसके बाद ही नाम होगा और मैं हमेशाव यहीं भी बात मत बोलता हूं आपसे पिछली बार भी कही बार मैं भी नहीं है कि बॉस नाम से काम होता है किसे ठीके तो पहले नाम नहीं है पहले काम करना होगा उस काम से नाम होगा और पिर ऐसा नाम होगा कि नाम से ही काम हो जाएगा तो अगर अपने नाम से काम करवाना है तो पहले ऐसा काम कर दो कि नाम हो जाएगा